Co powered by Techno.
चलिए, तो चुन चुन के हमारी खास पेशकश जिसमें कि बाजार के उतार चढ़ाव में कैसे आपको बचाया जाए, कौन से ऐसे शेयर हो सकते हैं जो कि आपको बेहतर रिटर्न दे सकते हैं, क्या कुछ वहाँ पर टेक्निकल बोल रहे हैं, फंडामेंटल बोल रहे हैं, इन तमाम चीज़ों को हम परखते हैं हमारे एक्सपर्ट। और चलिए सीधे चलते हैं राजेश जी के पास। राजेश जी, चुन चुन के, के लिए कौन से शेयर आइडेंटिफाई किए हैं आपने?
तो विपुल जी, पहला स्टॉक तो बैंकिंग क्षेत्र से, और जिसमें हमने पहले भी अपने बताया कि प्राइवेट सेक्टर बैंक पे हमें यहाँ पे भरोसा है और जिस तरीके से आईसीआईसीआई बैंक का एक परफॉर्मेंस देखने को मिला है तो आईसीआईसीआई बैंक पे बाय करने की सलाह है। ये स्टॉक में कंटिन्यूटी बनी हुई अप ट्रेंड की series of higher top higher bottom formation देखने को मिले और stock all time high trajectory पे अप ट्रेड करते हुए दिख रहा है। तो जिस तरीके का प्राइवेट सेक्टर बैंक में आईसीआईसीआई बैंक ने एक आउट परफॉर्मेंस दिखाया है, हमें लगता है यहाँ पे कंटिन्यूटी रहेगी अप ट्रेंड की और यहीं से एक अच्छा सपोर्ट बैंकिंग बैंक निफ्टी को भी आते हुए दिखेगा। 1350 के लक्ष्य के लिए बाय किया जा सकता है, स्टॉप लॉस होना चाहिए करीब 1260 का। दूसरा स्टॉक जो पसंद आ रहा है वो है जुबिलेंट फूड का। ये स्टॉक वीकली चार्ट में एक अप स्लोपिंग चैनल में ट्रेड करते हुए दिख रहा है। जिस तरीके के डेटा बने हुए हैं यहाँ पे लॉन्ग बिल्टअप के साइन बने हुए हैं, हमें लगता है ये स्टॉक में एक कंटिन्यूटी देखने को मिलेगी। ऑलमोस्ट ये फिफ्थ कंसेक्यूटिव मंथ है जहाँ पे stock higher high low formation बनाते हुए दिख रहा है, जो कि एक साइन है सस्टेन बाइंग एक्शन का। तो जुबिलेंट फूड पे हम लक्ष्य जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं शॉर्ट टर्म के हिसाब से वो आना चाहिए 730 740 की तरफ, तो ये बाय किया जा सकता है सिक्स सेवेंटी सिक्स के स्टॉप लॉस से। और तीसरा स्टॉक पावर क्षेत्र की कंपनी, और उसमें हमें एनटीपीसी पसंद आ रहा है। एनटीपीसी में आज एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, हालाँकि हायर साइड से थोड़ा दबाव जरूर आया स्टॉक में, आ, लेकिन हमें लगता है जिस तरीके के इसके लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चर बने हुए हैं और एक स्टेबल प्राइस यहाँ पे बिहेवियर दिखा रहा है स्टॉक, हमें लगता है 455 के टारगेट के लिए एनटीपीसी पे बाय पोजीशन बनाई जा सकती है। स्टॉप लॉस रखना होगा करीब 420-22 के आसपास, 20 के आसपास।
420 के आसपास। चलिए, तो ये तीन शेयर ऐसे हैं और तीनों ही मोमेंटम वाले हैं। एनटीपीसी पे खबर है जो कि अभी हम बजिंग Stocks आपको बता दें कि समाप्त नहीं हुआ है। हमारे साथ जो है अरुण केजरीवाल जी भी जुड़ चुके हैं, अभी थोड़ी देर में हम उनके पास चलेंगे। आ, वो, तो एनटीपीसी में काफ़ी बज़ है, क्या कुछ खबरें हैं उस पर अभी डिटेल में आ, जो है बातचीत और करेंगे खबर के ऊपर। लेकिन यहाँ पे खरीदारी की सलाह चार सौ पचपन रुपये के लक्ष्य के साथ चार सौ बीस रुपये का स्टॉप लॉस लगाने की सलाह यहाँ पर दी जा रही है। अगली कंपनी लेकर के आइए, एनटीपीसी के बाद खरीदारी करनी है आईसीआईसीआई बैंक में। तो प्राइवेट बैंकों पे लगातार राजेश जी का फोकस बना हुआ है और यहाँ पर भी वो खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं आईसीआईसीआई बैंक में 1550 ये लक्ष्य निर्धारित करना है आपको। एक स्टॉप लॉस अवश्य ध्यान रखिए, तैंतीस रुपये नीचे करीब बारह सौ साठ रुपये का एक स्टॉप लॉस रखना होगा।
इसके अलावा जो कंपनी रिकमेंड की गई है आज आपको वो है jubilant food works. Jubilant food works में छः सौ छिहत्तर रुपये के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करें और यहाँ पर ऊपर आपको जो लक्ष्य देखने को मिलेंगे वो सात सौ तीस रुपये तक के लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। राजेश जी, आपके लंच का समय थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ गया, मैं माफ़ी चाहूँगा, आज मुझे थोड़ा सा घड़ी देखने में समस्या हुई, आ, लेकिन थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, बहुत शॉर्ट नोटिस पे आप यहाँ पर हमारे साथ जुड़े और हमारे दर्शकों बहुत सारी टिप्पणियाँ आपको लेकर के आई हैं, बहुत सारे लोग आपसे प्यार करते हैं, आपको फॉलो करते हैं, आपके इसी तरीके से प्रशंसक बढ़ते रहें और आप अपने व्यस्त कार्यक्रम में से थोड़ा-थोड़ा समय हम लोगों को भी देते रहें। इसी कामना के साथ कार्यक्रम तो हमारा चालू रहेगा। कोई डिस्क्लोजर आपकी तरफ से सर?
तो विपुल जी, जिन भी Stocks पे चर्चा हुई है वो मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में नहीं है, लेकिन ये Stocks हमारे क्लाइंट्स के पोर्टफोलियो में जरूर हो सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद आज की चर्चा में जुड़ने के लिए। नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारी खास पेशकश सौदा मुनाफे का में। सौदा मुनाफे का जिसमें हर रोज हम लेकर के आते हैं HDFC SKY की तरफ से एक ऐसी कॉल जहां पर आने वाले दिनों में आपको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं और इसमें हमारे साझेदार होते हैं हमारे सहयोगी संदीप ग्रोवर। तो चलिए सीधे चलते हैं संदीप। संदीप बताइए कि आप HDFC SKY की तरफ से आज कौन सी कॉल इनिशिएट की गई है?
बहुत शुक्रिया आपका। आज के लिए HDFC SKY का मानना है कि आपको केमप्लास्ट सेनमार इस स्टॉक में खरीदारी करके चलना है। रिकमेंडेड प्राइस है 489 का, यानी कि चार सौ नवासी रुपये ये प्राइस है जहां पे आपको खरीदारी करके चलना है। पहला टारगेट होगा पाँच सौ अस्सी रुपये का, उसके बाद ये शेयर छह सौ पाँच रुपये तक भी जा सकता है, यानी कि अठारह परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न, अठारह परसेंट से ज़्यादा की कमाई आपकी स्टॉक में देखने को मिल सकती है। ये एक टेक्निकल कॉल है, इसलिए चार सौ उनासी रुपये यानी कि फोर सेवेंटी नाइन रुपीज़ का आपको स्टॉप लॉस भी लगा के चलना है। चार महीने की इस कॉल की वैलिडिटी है, क्योंकि 27 जनवरी 2025 तक आपको ये होल्डिंग पीरियड लेके चलना है। तो चार महीने अगर आप होल्ड करते हैं केमप्लास्ट के शेयर को तो करीब करीब 19% के आसपास की आपकी कमाई होती हुई नजर आ सकती है। ये एक टेक्निकल कॉल है, चार महीने का नजरिया है इसमें। ये तमाम trading calls HDFC SKY app का एक फीचर है जिसमें आप HDFC SKY की in house expert research team से रिकमेंडेशंस ले सकते हैं। साथ ही स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड की मदद से आप HDFC SKY के ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके HDFC SKY के साथ demat और trading account खोल सकते हैं।
चलिए संदीप, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज के इस कॉल के बारे में बताने के लिए और बताने के लिए कि HDFC SKY पे की कॉल पे क्या लक्ष्य निकल करके आ रहे हैं, क्या समयावधि होनी चाहिए और स्टॉप लॉस क्या रखनी चाहिए। तो फिलहाल अपनी इस खास पेशकश को यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन आप लगातार बने रहिए Money9 के साथ।
Co powered by Techno.